इसी भी रिष्टे में प्यार के साथ साथ एक और चीट जो सबसे ज्यादा जरूरी होती है वे है भरोसा अगर प्यार चला जाए तो उसको वापस लाया जा सकता है लेकिन अगर किसी रिष्टे से भरोसा ही उठ जाए या खत्म हो जाए तो वे रिष्टा खोकला हो जाता है और पती-पत्नी के रिष्टे में तो ये और भी जरूरी हो जाता है। क्योंकि एक बार भरोसा गया तो रिष्टे की डोर भी तार-तार हो जाती। उत्यर प्रदेश की कासगंज से एक ऐसा ही मामला सामने आया है। जिसने पती-पतनी के रिष्टे की गरीमा को सवालों के घेरे मिला दिया। जब आप इस पूरे मामले की कहानी सुनेंगे तो आप भी दंग रह जाएंगे। यहां एक सरकारी अस्पिताल में काम करने वाली महिला डॉक्टर का अपने पती के साथ जगड़ा चल रहा था। होटल पहुचा और कमरे के अंदर तीनों को एक साथ पकड़ लिया। इसके बाद पतनी और दोनों युगोकों को जम कर पीटा। वहीं मौके पर पहुची पुलिस तीनों को पकड़ कर वो तुबाली ले दे। बतादें कि महिला की श्रादी साल 2013 में हुई थी। शादी के कुछ दिरो बाद से ही महिला का पती से विवाद होता रहता था। पती को इस बाद का श्रक था कि महिला का किसी और से ना जायज रिष्टा है। लगभग एक साल पहले महिला अपने ससुराल छोड़ कर कहीं और रहने लगी थी। लेकिन उसका पती उसके ऊपर पूरी नजर रख रहा था। बुद्वार की रात को पती को सूचना मिली कि महिला पतियाला के किसी होटल में दो यूवकों के साथ ठैरी हुई है। बस फिर क्या था पती अपने परिवार वालों के साथ होटल पहुच गया और उसने कमरे का दर्वाजा खट-कटाया फिर क्या था जैसे ही दर्वाजा खुला सभी हैरान रहे दोनों यूवकों के साथ बेट पर लेटी पत्मी को दो यूवकों के साथ देखकर पती बुखला गया और उसने पत्नी को सब के सामने ही पीटना शुडू कर दिया बाकी दोनों यूवकों को भी पती और उसके घरवालों ने जम कर पीटा पती पत्नी का ड्रामा देखकर पुलिस को बुलाया गया फिलहाल इस पूरे मामले में जाच की जा रही इस पूरे वीडियो को लेकर